तो गाइस कैसे हो आप? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं uni pay कार्ड के बारे में। जी हाँ दोस्तों, uni pay card kya hota hai, इसके लिए आप दोस्तों अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई करने का सही तरीका क्या है, क्या दोस्तों इसमें लिमिट लेना सही रहेगा या नहीं, तो सब जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगी। दोस्तों इसमें आपको जो लिमिट मिलती है वो आप अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कैसे कर सकते हैं और इसमें आपको जो है लिमिट लेने के लिए कितना आपका सिबिल स्कोर होना चाहिए, सब आपको जानकारी इस वीडियो में देखने को मिलेगी। तो दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा। और दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो साथ में बेल आइकन वाला बटन है उसको भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हम आपके रोजाना इसी तरह की काम की इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों जानते हैं uni pay कार्ड के बारे में। तो दोस्तों uni pay कार्ड एक ऐसा कार्ड है जिसमें दोस्तों आप जो है यहाँ पर अप्लाई करते हो तो आपको इसमें लिमिट मिलती है आपके सिबिल स्कोर के हिसाब से। लिमिट मिलने के बाद में दोस्तों आपको जो है उसका रिपेमेंट करना होता है। यहाँ पर दे सकते हैं पे 1/3, मतलब इसका मतलब होता है आपको जो भी पैसा मिलता है, जो भी लिमिट मिलती है उसको आप 3 ई एम आई में पे करना होता है। मतलब कि जैसे कि आपने पंद्रह हज़ार रुपये लिया तो आपको जो है पाँच पाँच हज़ार रुपये की 3 ई एम आई बनेगी। अगर उसको आपको जो है सही समय पर पे कर देते हो, जैसे कि 2 महीने में ही उसको पे कर देते हो, तो इसमें आपको 1% का कैशबैक भी मिल जाता है। तो दोस्तों ये कार्ड जो है बिल्कुल फ्री है, इसमें आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगेगा, इसको आप फ्री में अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपको जो है इसमें कुछ नहीं करना है, सिंपल सा आपको जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी, आपको सिंपली उससे जो है इससे एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद में इसमें जो है आपको अपना नाम डालना है, जो आपके पैन कार्ड में नाम है वो आपको अपना पैन कार्ड का जो नाम है वो एंटर करना है। उसके बाद में आपका जो पैन कार्ड नंबर होता है वो डालना है। उसके बाद में आपकी एलिजिबिलिटी को चेक किया जाता है। एलिजिबिलिटी को चेक करने के बाद में आपका जैसा भी सिबिल स्कोर होता है उसके हिसाब से आपको यहाँ पर लिमिट दी जाती है। लिमिट देने के बाद में आप उसको अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, उसको यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों यूज़ आप किस तरह से कर सकते हैं, एक तो तरीका होता है अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, आपको कार्ड नंबर मिलेगा। जब दोस्तों आप लोन के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको जो है कार्ड डिलीवर होने का यहाँ पर एड्रेस मिलेगा, वहाँ पर आप अपना एड्रेस डालेंगे। एड्रेस डालने के बाद में आपका कार्ड जो है आपके घर आ जाता है बिल्कुल फ्री में। 6-7 दिन के अंदर जो है कार्ड आपके घर आ जाएगा। उस कार्ड को आप स्वीप करा कर भी जो है पैसे निकाल सकते हैं। जैसे कि बहुत सारी ऐसी शॉपिंग होती है या पेट्रोल पंप होता है, गैस एजेंसी होती है, जहाँ पर दोस्तों आप जो है अपना बिल जो है यहाँ पर कटवा सकते हैं अपने कार्ड के थ्रू। तो चलिए दोस्तों अब जान लेते हैं कि इसमें जो है कितना एक्स्ट्रा चार्जेस लगता है। तो दोस्तों मैं आपके लिए बता दूं, जैसे कि अगर आपको कोई भी लिमिट मिलती है तो आप अगर उसको 3 महीने में पे कर देते हैं तो आपको जो है इस पर जो है कोई भी यहाँ पर चार्जेस नहीं लगता है और बल्कि आपको यहाँ पर 1% का कैशबैक भी मिल जाता है। तो दोस्तों ये एप्लीकेशन जो है बहुत ही बढ़िया एप्लीकेशन है। अगर आप दोस्तों लोन लेना चाहते हैं, जैसे कि आपको पैसे की ज़रूरत है, तो इस एप्लीकेशन से आप दोस्तों यहाँ पर लिमिट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और आपको पता होगा कि रिपेंट, रिपेमेंट करने के बाद में दोस्तों आपको जो है इसमें 1% का कैशबैक भी मिल जाएगा। तो लोन लेने के लिए अप्लाई कैसे किया जाता है, च-, सबसे पहले जो है आप अपना नाम डालेंगे, उसके बाद में पैन कार्ड नंबर डालेंगे, आपका सिबिल स्कोर चेक किया जाएगा, उसके हिसाब से आपको लिमिट मिलेगी। लिमिट लेने के बाद में आपको यहाँ पर जो है कुछ अपनी पर्सनल डिटेल्स को भरना होता है, जैसे कि दोस्तों आपका नाम और आप क्या करते हैं, जैसे कि आप सेल्फ एम्प्लॉयमेंट है या बिजनेसमैन है या सैलरी बेस पे आप कोई काम करते हैं वो सब आप अपनी डिटेल डालेंगे और आप जो है जेंडर डालेंगे, उसके बाद में अपनी एक ईमेल आईडी डालेंगे और यहाँ पर दोस्तों आप जो है अपने उसके बाद में जो लास्ट स्टेप होता है आपका वो होता है केवाईसी करने का। तो दोस्तों केवाईसी करने के लिए आपको जो है अपना आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होना ज़रूरी है। और जैसे आप अपना आधार कार्ड नंबर डालेंगे उसके आपका जो भी नंबर होगा उस पर ओटीपी कोड आएगा। ओटीपी कोड को डालने के बाद में आपकी जो है इसमें केवाईसी भी हो जाती है। केवाईसी होने के बाद में आपको लिमिट मिल जाएगी। लिमिट होने के बाद आपका जो अकाउंट होगा उसमें आपका कार्ड भी शो होता होगा और छः सात दिन के बाद जो है आपके एड्रेस पर आपका कार्ड भी आ जाएगा बिल्कुल फ्री में। इसके बाद में दोस्तों आप जो है अपनी लिमिट को यूज़ कर सकते हैं, जितने पैसे की आपको ज़रूरत है उतने पैसे आप निकाल सकते हैं। जैसे कि आपको दस हज़ार रुपये की लिमिट मिली है तो आप अगर पाँच हज़ार रुपये उसमें से यूज़ करना चाहते हैं तो आप पाँच हज़ार रुपये निकाल सकते हैं और बाकी जो है आपके पाँच हज़ार रुपये बचे उसको आप ऐसी कार्ड में छोड़ सकते हैं और आपको पाँच हज़ार रुपये जो भी आप निकाले हैं उसको आपको तीन ई में पे करना होता है। तो दोस्तों आई होप कि आप लोग जो है मेरे द्वारा बताई गई जानकारी अच्छे से समझ गए होंगे। अगर आपको जानकारी समझ आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम रोज़ाना आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।